Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to create a pie chart using HTML and CSS in Hindi. तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करना चाहूंगा on CSS master series in Hindi in 2020 के ऊपर। ऑलरेडी बहुत सारे ऑसम वीडियोस को अपलोड कर चुका हूं गाइस, आपको जब भी फ्री टाइम मिले जरूर चेकआउट कीजिए, आपको बहुत मजा आने वाला है। ऑलराइट गाइस, तो देखिए आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है। क्यों? क्योंकि आज मैं आपको प्योर CSS की मदद से ये PIE Chart आप किस तरीके से क्रिएट कर सकते हो वो मैं आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ गाइस, ना ही कोई प्लगइन, ना ही जावास्क्रिप्ट, जेक्वेरी, कुछ नहीं, प्योर CSS की मदद से आप ये PIE Chart किस तरीके से क्रिएट कर सकते हो गाइस वो आज हम देखेंगे। एंड द बेस्ट पार्ट ये guys, it is perfectly responsive. मतलब ऐसा नहीं कि डेस्कटॉप में बना दिया फिर यार अब मैं मोबाइल के लिए क्या करूंगा, कुछ नहीं गाइस, कुछ नहीं करना। आप देख सकते हो ऑटोमेटिक ये सेट हो जाता है। ये जो थोड़ा नीचे आ रहा है अब इसको थोड़ा सा ऊपर कर सकते हो, that is super duper easy, वो हर कोई कर सकता है। लेकिन बेस्ट पार्ट है कि हमारा ये जो PIE Chart है गाइस वो परफेक्टली रेस्पॉन्सिव है। मतलब ऐसा नहीं कि बड़ा का बड़ा ही रहेगा guys, according to the device का वेट तो अपने आप को एडजस्ट कर रहा है, जो कि सबसे बेस्ट है इस पार्ट का, ठीक है। सो गाइस आप बिना किसी देरी का हम वीडियो को स्टार्ट करते। सो गाइस आप देख सकते हो मैं अपने सबलाइम टेक्स्ट एडिटर पे आ चुका हूँ, मैंने कुछ नहीं लिखा, मैंने सिंपली HTML का पार्ट लिखा है क्योंकि हम CSS master series देख रहे हैं ना कि HTML। हालांकि मैं कंप्लीट एक एक लाइन आपको बताने वाला हूं, देखिए, एंड ये बहुत ही ज्यादा सिंपल है अगेन। सो गाइस सबसे पहले मैं एक मेन डिव ले रहा हूं जिसको मैंने क्लास दे रखा है मेन डिव, ठीक है। एक डिव, उसको क्लास दिया मैंने मेन डिव। अब ये जो भी कंप्लीट स्पेस देख रहे हो गाइस, ये कंप्लीट जो हमारा विंडो का जो हमने size basically width and height ले रखा है वो हमारा मेन डिव ले लेगा। उसके अंदर मैं एक डिव यूज कर रहा हूँ जिसका क्लास दे रखा है मैंने सेंटर अंडरस्कोर डिव। अब उस मेन डिव के अंदर ये जो परफेक्टली आपको horizontally and then vertically centre पे जो डिप दिखाई दे रहा है वो हमारा सेंटर डिप है। एंड सेंटर डिप का जो एक्चुअल एंड पार्ट है आप देख सकते हो गाइस, यहाँ पे मैंने बॉर्डर दे रखा है ब्लैक कलर का, उससे आपको पता चल जाएगा कि हमारा सेंटर डिप का टोटल स्पेस इतना ही है। एंड बॉक्स शैडो बहुत ऑसम दिखाई दे रहा है यहाँ पे, है कि नहीं। And then we have this H two. अब उस सेंटर डिप के अंदर we have this H two, ये वाला, ठीक है, इंडिया टॉप फाइव स्टेट्स, ठीक है। उसके बाद guys this is the beauty of this video guys, आज इस वीडियो का ब्यूटी ही यही है कि आप देख सकते हो कि मैंने कहीं पे कुछ यूज ही नहीं किया, ना ये कलर ना ये ना कुछ, सिर्फ एक डीप, उसको एक क्लास दे रखा PIE Chart. नाउ सिर्फ इस PIE Chart क्लास से गाइस ये PIE Chart मैं आज आपको बना के दिखाने वाला हूं, है ना ये ऑसम मास्टर सीरीज CSS का गाइस। सो इसी बात पे अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिएगा, सभी को शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ठीक है। एंड ऑल राइट, इतना हो गया। नाउ ये जो लास्ट में आपको दिखाई दे रहा है टॉप फाइव स्टेट्स है ना ये, तो महाराष्ट्र, तमिलनाडु, आंध्रा, कर्नाटका, दिल्ली गाइस ये जो हाईएस्ट है उन सब का लिस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ये बेसिकली पैराग्राफ के अंदर मैंने लिख रखा है, एक स्पैन टैग मैंने लिया एंड वो कलर जो है यहाँ पे आप देख सकते हो परफेक्टली एकदम, आ, आप कह सकते हो कि बॉर्डर रेडियस फिफ्टी परसेंट या सर्कल, तो आपको वो दिखाई दे रहा है वहां पे बेसिकली इसके थ्रू। एंड लास्ट में आप यहाँ पे देख सकते हो India corona virus cases till now, वो बेसिकली मैंने एस थ्री के अंदर लिखा। ऑलराइट गाइस, तो हमारे HTML का पार्ट कंप्लीट। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से इसको हम डिजाइन कर सकते हैं। पहली बात तो मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस, अगर इसको मैं लेके चलूँ एंड आप लोगों को दिखाता हूँ कि एक्चुअल में देखो गाइस ये जो पार्ट है इसको मैं गाइस कुछ इस तरीके से कन्वर्ट करने वाला हूँ। अब आप खुद बोलो गाइस कितना ऑसम CSS है जो ये ऐसे नकली को हम कुछ इत, इतना ब्यूटीफुली हम इसको दिखा सकते हैं, ठीक है। ऑलराइट गाइस, तो देखो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ गाइस, एकदम आ, हमेशा की तरह गाइस ज़्यादा कोड बड़ा नहीं है तो मैं इंटरनल CSS यूज़ कर रहा हूँ। एंड जब भी आप इंटरनल CSS यूज़ करते हो तो आपको मालूम है guys what you have to write. सबसे पहला लाइन आपका होना चाहिए margin zero, alright, then you have to write padding zero simple, and then simply guys you have to write a box sizing border box. आपको लिखना है box sizing border box, perfect, ठीक है। एंड मेरे पास ऑलरेडी गाइस एक फॉन्ट है नूनीटो करके, मैंने इसको सेलेक्ट किया है, बेसिकली लाइट 300 है ये। सो, मैं इसको ये देख रहे हो गाइस यहाँ पे इंपोर्ट किया हुआ है, इसको मैं करता हूँ कॉपी, ठीक। टाइटल के नीचे आके इसको एक सेकेंड, टाइटल में तो हम उसको कर नहीं सकते क्योंकि लिंक नहीं है, तो स्टाइल के अंदर मुझे उसको रखना पड़ेगा। एंड टाइटल के अंदर एज ए लिंक आपको यूज़ करना है, तो यहाँ पे लिंक का भी ऑप्शन था हमारे पास। एंड then ये फॉन्ट फैमिली की मुझे हाँ भाई ये चाहिए, तो बेसिकली मैं सबको ये फॉन्ट फैमिली दे रहा हूँ। सो गाइस अब अगर मैं यहाँ पे लेके चलूँ, बेसिकली स्टेट से यहीं से मैंने डेटा लिया था। अगर इसको मैं रिफ्रेश करता तो गाइस वो कुछ इस तरीके से एकदम परफेक्ट, देखो जो बाय डिफॉल्ट एक स्पेस था वो नहीं रहा, बहुत ऑसम दिख रहा है ये। इतना मेरा काम हो गया है। अब मैं क्या करता हूँ, हमारा जो ये मेन डिप है गाइस जो मैंने ले रखा था वहाँ पे मैं चलता, इसको मैं सबसे पहले तो विड्थ दे देता हूँ हंड्रेड परसेंट नहीं, आप चाहे तो दे सकते हो, व्यू पोर्ट विड्थ दे दिया। एंड देन हाइट पे चलता हूँ हंड्रेड व्यू पोर्ट हाइट, मतलब कंप्लीट विड्थ एंड हाइट। आप चाहे कोई भी डिवाइसेस पे यूज करो, मेन डिप उसका कंप्लीट विड्थ एंड हाइट ले लेगा, ठीक है। मैं उसको सेंटर में लाने, हाँ ठीक है, मैं डायरेक्टली लेके आके आपको बताता हूँ। देखो डिस्प्ले फ्लेक्स, ठीक है, <laughs> मैं, मैंने आपको न जाने कितनी बार बता दिया, justify content center and then align item center, मतलब हार्डली मुझे तीन सेकंड लगे ये तीन लाइन को लिखने में, एंड परफेक्टली हमारे सेंटर पे आ चुके हैं। एंड मैंने ऑलरेडी इसी वीडियो में गाइस आप देख सकते हो मेरा तीसरा video, three ways to center div inside another div, guys बहुत ऑसम है। इसमें जो तीसरा तरीका था उसमें तो सिर्फ हमें एक लाइन लिखना था सेंटर पे लाने के लिए, ठीक है। एंड मैंने आई थिंक हाँ कल ही के दिन एक वीडियो बनाया था कि वर्टिकली सेंटर पे आप किस तरीके से लेके आ सकते हो टेक्स्ट को, ये भी बहुत ऑसम। इसमें तो मैंने आपको चार तरीके बताए, आप देखिए बहुत मजा आने वाला है, ठीक है। अब देखो सेंटर डिप को की कॉपी, यहाँ पे मैं चलता हूँ, ठीक है। देखो आ, मैं खुद ही आ, लिख देता हूँ, वो गायब हो चुका था। सो सेंटर डिप हमारा ये परफेक्ट। सो गाइस क्या करना है सेंटर डिप को, देखो सेंटर डिप को सबसे पहले तो मैं विड्थ देना चाहूंगा। एंड मैंने आपको क्या बताया, ये रेस्पॉन्सिव है। रेस्पॉन्सिव होने का रीजन ये था गाइस, मैं देखो क्या करने वाला हूँ, मैं कैल्सी यूज करने वाला हूँ, ठीक है। बेसिकली ये क्या करता है, मैथमेटिकल ऑपरेशन का जो एक पावर है ना वो हमें देता है ये CSS में यूज करने के लिए। सो भाई जितना भी विड्थ हो मुझे मतलब नहीं, हंड्रेड परसेंट मतलब कंप्लीट, उसमें मुझे कम से कम फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट नहीं, फोर्टी व्यू पोर्ट विड्थ घटा के जितना भी बचता है मेरे को स्पेस दे दे, बस मैं इतना बोल रहा हूँ सिंपल।
ठीक है। वापस इसी को ही कर लेता हूँ कॉपी, यहाँ पे चलता हूँ, instead of width let's go with height and I think height की spelling H E I G S T, चलो ठीक है <laughs> होता है गाइस, कभी कभी होता है, ठीक है। मैं चलता हूँ यहाँ पे व्यू पोर्ट हाइट, ठीक है, एंड देन यहाँ पे गाइस मैं इसको कर देता हूँ अगेन एक second, not forty, let's go with thirty, ठीक है। एंड गाइस आपको मैंने स्टार्टिंग में कहा था कि अब आप इसके साथ खेल सकते हो कि आप जब मोबाइल पे जाओगे तो आपको विड्थ कम करना है या ज़्यादा करना है, बट ये ऑटोमेटिकली आपका रिस्पॉन्सिव कर देगा विड्थ। हमेशा आप जो भी डिवाइसेस पे यूज़ कर रहे हो, जितना भी डिवाइस का विड्थ होगा उसमें 40 माइनस करके मतलब ऑलवेज 60% आपको मिलने वाला है, ठीक है। इसको गाइस मैं पोजीशन रिलेटिव देने वाला हूँ एंड अगर मैं सिर्फ इतना कर दूँ तो अब वो कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड देन गाइस सिंपली यहाँ पे मैं चलता हूँ, बॉर्डर यूज कर लेता हूँ, let's go with one pixel solid and triple F let's, और ट्रिपल एफ नहीं ट्रिपल जीरो, ठीक है। बेसिकली ब्लैक कलर रिफ्रेश कर देता हूँ। सो गाइस ये देखो, ये जो पार्ट है ना बेसिकली ये आपका सेंटर डिव है, ठीक है। अभी मुझे इन सबको सेट करना है। जी हाँ गाइस, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेरे पास ऑलरेडी बॉक्स शैडो का कोड मैंने लिखा हुआ है गाइस, ये थोड़ा बड़ा था यू नो, मैंने इसलिए एज इट इज इसको एक सेकेंड गाइस आप देख सकते हो यहाँ पे मैं चलता हूँ, इसको यहाँ पे इस तरीके से क्लोज कर देता हूँ। अब ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रही है हमारा ये बॉक्स शैडो, ठीक है। मैं यहाँ पे एक सेकेंड यहाँ पे चलता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ तो गाइस अब आप देख सकते हो, अब आपको वो एक इफेक्ट दिखाई दे रहा है उभर के, मतलब ऐसा लग रहा है कि वो चिपका नहीं है, वो थोड़ा सा ऊपर आ रहा है, थोड़ा खिल के दिख रहा है अब हमें, ठीक है। ऑलराइट गाइस, इतना मेरा काम हो चुका है। सो गाइस अब हम ये जो सबसे पहले आता है इंडिया टॉप फाइव स्टेट्स जो है ये एच टू, ठीक है, इसको कैसे सेट करना है देखो मैं यहाँ पे चलता हूँ, इस जगह पे सेंटर डिप के अंदर जो एच टू है, जी हाँ गाइस सेंटर डिप के अंदर जो एच टू है उसको बेसिकली मैं ज़्यादा तो कुछ नहीं बट थोड़ा पैडिंग देना चाहूँगा। लेट से कि मुझे ऊपर से चाहिए ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है, मुझे राइट साइड से कुछ लेना देना नहीं है, बट मुझे बॉटम से चाहिए ट्वेंटी पिक्सल एंड मुझे लेफ्ट साइड से चाहिए ट्वेंटी पिक्सल, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने लिखा एंड रिफ्रेश करता हूँ एंड बूम गाइस देखो अभी अपनी जगह एकदम परफेक्टली हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। और समय एक काम करते गाइस, ये जो एच टू है यहाँ पे let's go with H one. Basically heading को अगर आप एच वन में लिखोगे तो एसईओ के लिए ज़्यादा बेटर है। ऑलराइट गाइस, अब ये ज़्यादा बेटर दिख रहा है, ठीक है। वंस एच वन आपका गाइस हो गया, देन हमें क्या करना है देखो, और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, डेट इज जो ये आपका सेंटर डिव है ना गाइस, इसको हम एक काम करते हैं, इसको पोजीशन दे देते हैं रिलेटिव, ठीक है। अब क्योंकि अब हम पोजीशन रिलेटिव एंड एब्सोल्यूट के साथ खेलने वाले हैं। सो गाइस इस pie chart से पहले मैं इनको एक बार सेट कर लेता हूँ ताकि इन लोगों को अपने अपनी जगह में भेज सकूँ। सो सेंटर डिप में मैं चलता हूँ, यहाँ पे सिंपली सेंटर डिप के अंदर हमारा ये जो पैराग्राफ है, जी हाँ गाइस, सो मैं क्या करता हूँ इसको पोजीशन दे देता हूँ एब्सोल्यूट, ठीक है। देन गाइस सिंपली मैं चलता हूँ यहाँ पे, इसका जो बॉटम होगा उसको मैं दे देता हूँ one root E M, basically simple, ठीक है। इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी क्योंकि अब मुझे इसकी बार बार यूज लगने वाली है। और लेफ्ट को मैं कर देता हूँ इतना सिंपल, ठीक है। बॉटम एंड देन लेफ्ट लिखा गाइस, फॉन्ट का जो साइज होगा that will be one point one root E M.
ठीक है। बेसिकली ये रूट मतलब ये कि अगर आप रूट पे जाके सेट कर देते कि मेरा इतना होना चाहिए बाय डिफॉल्ट एक पिक्सल, तो उसके हिसाब से ये अपने आप को ढाल रहा होता है, ठीक है। इतना मेरा काम हो चुका है, फॉन्ट साइज मैंने दे दी। एंड then एक सेकंड, अगर मैं इतना ही लिख के अगर आपको दिखाऊं, आपको कुछ वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड ये जो लेफ्ट लिखा है ना मैंने, ये लेफ्ट साइड में ना, ये तो मुझे लेफ्ट नहीं चाहिए, मुझे एक्चुअली राइट चाहिए था। तो अगर मैं राइट लिखता तो गाइस परफेक्टली वो हमें इस तरीके से दिखाई दे रहा है। एंड, uh, आप क्या कर सकते हो गाइस, टेक्स्ट अलाइन राइट कर दीजिए। बाई चांस अगर कुछ हुआ तो टेक्स्ट अलाइन राइट एंड अब एकदम परफेक्ट है, ठीक है। इतना हमारा काम हो चुका है गाइस, उसको मैं थोड़ा सा और सेट कर देता हूँ। अभी उसको सेट करने के लिए देखो गाइस मैं क्या करता हूँ, हमारा ये जो सेंटर डिव है, ठीक है, पैराग्राफ के बाद क्या है यहाँ पे, ये स्पैन टैग भी तो है, है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, हमारा ये जो सेंटर डिव है उसमें हमारा ये जो स्पैन टैग है गाइस, उसमें मैं लिखता हूँ आफ्टर। आपको याद है मैंने आपको स्यूडो एलिमेंट्स बताए थे, that is your before and then after वाला, ठीक है, उसको जरूर चेकआउट कीजिए, आपको पता चल जाएगा। सो गाइस सबसे पहले तो इसमें आपको हमेशा कंटेंट लिखना जरूरी है, फिलहाल हमें कुछ लेना देना नहीं कंटेंट से। तो इसका जो डिस्प्ले होगा गाइस वो मैं इनलाइन ब्लॉक लिखने वाला हूँ। सिंपल इनलाइन ब्लॉक मतलब जितना इसको स्पेस चाहिए सिर्फ उतना ही, ब्लॉक मतलब कंप्लीट 100% ले लेगा विड्थ, इनलाइन मतलब जितना इसको स्पेस चाहिए उतना ही। इसका जो विड्थ होगा 0.6 लिख रहा हूँ मैं आर ई एम, ठीक है। सिंपली विड्थ मैंने इतना लिख दिया। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ इस जगह पे विड्थ, एंड देन गाइस आपको मालूम है मुझे बॉर्डर रेडियस उसको एकदम क्या करना है, सर्कल बनाना है। तो विड्थ एंड हाइट दोनों अगर आप सेम लिखते हो एंड देन उसके बाद अगर आप लिख देते हो बॉर्डर रेडियस 50% तो ऑटोमेटिक वो सेट हो जाता है कि नहीं, इतना सिंपल। मैं यहाँ पे चलता हूँ, बॉर्डर रेडियस 50% कंप्लीट हो चुका है। एंड देन गाइस मुझे क्या करना है, मुझे इनका जो फॉन्ट का वेट है वो थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ 700 पिक्सल एंड लेट्स सी अब ये कैसे दिखते हैं। सो गाइस आप देख सकते हो कि अभी तक हमें वो दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन एक चीज मैं लिखूंगा एंड हमारा सारा काम हो जाएगा। डैट इज अगर मैं सिंपली चलता हूँ background, and guys this is the best part. आज आपको मैं एक न्यू चीज बताने वाला हूँ and that is current colour. जी हाँ गाइस, आई डोंट थिंक आप में से कभी भी किसी ने यू नो ऑलमोस्ट 90% ने कभी नहीं सोचा होगा कि ये भी एक वैल्यू है बैकग्राउंड की, डैट इज करंट कलर। तो ये जैसे ही मैं लिखता हूँ एंड बूम गाइस, देखा मतलब जो कलर ऑलरेडी दिया हुआ था हमने उसको ही हम यूज करना चाहे तो करंट कलर। तो गाइस ये कैसा लगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है एंड आज इस वीडियो से गाइस ये भी आप एक जरूर सीख के जा रहे हो, ठीक है। ऑलराइट, तो मेरा ये इतना काम हो चुका है। अभी मैं क्या चाहूँगा, थोड़ा मुझे यहाँ पे स्पेस चाहिए, सो मैं सिंपली लिख देता हूँ मार्जिन, ठीक है, एंड, uh, मार्जिन लिख देता हूँ गाइस, ऊपर नीचे से तो मतलब नहीं, लेकिन आजू बाजू जो है ना, आजू बाजू से गाइस 5 रूट ई एम लिख देता हूँ। एक सेकेंड, ये क्या चीज़, हाँ ठीक है, एकदम परफेक्ट है, रिफ्रेश करता हूँ। ऑलराइट गाइस एकदम परफेक्ट हो चुका है ये, ठीक है। अब ये जो पार्ट है ना ये वाला, इसको बहुत ईजिली मैं टैकल कर सकता हूँ। देखो अब आपको आइडिया आ ही चुका होगा कि उसको कैसे टैकल करना है। यहाँ पे मैं चलता हूँ, वो क्या एच थ्री है, एच थ्री पे मैं चला इस तरीके से, ठीक है। एच थ्री पे मैं जाऊंगा गाइस, अगेन मुझे इसको भी पोजीशन देना पड़ेगा एब्सोल्यूट, ठीक है। अब इसको मैं क्या करता हूँ, बॉटम कर दूंगा जीरो, तो ऑटोमेटिक नीचे चला चला जाने वाला है। एंड देन गाइस मैं यहाँ पे इसको देने वाला हूँ पैडिंग। जी हाँ गाइस, इसको मैं पैडिंग दे दूंगा सिंपली 1 रूट ई एम। सिर्फ इतना लिखने मात्र से गाइस वो परफेक्टली यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। इसका कलर हम चेंज कर देंगे, so let's go with colour grey ठीक है। तो ये ग्रे में थोड़ा अच्छा दिखाई देगा एंड हम इसको थोड़ा इटैलिक कर देंगे। So font I think I think मैं गाइस मैं <laughs> मैं खुद भूल गया font style, right, font style पे चलता है इटैलिक पे, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, परफेक्ट। इतना हमारा काम हो चुका है गाइस। अब फाइनली वो जो चीज़ जिसका आप बहुत देर से वेट कर रहे थे, आई नो गाइस, सो अब हम उसको देखते देखो, and that is your simple, हाँ, that is your pie chart. अब ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होने वाला है क्योंकि इसमें हम बहुत, आप कह सकते हो एडवांस नहीं लेकिन ट्रिकी है ये थोड़ा सा, ठीक है। तो सेंटर डिप के नीचे मैं चलता हूँ, यहाँ पे देखो मैं चलता हूँ pie chart, लेकिन मैं पूरी कोशिश करूंगा आप लोगों को एकदम लाइन टू लाइन डिट्टो बताने के लिए ये किस तरीके से हो रहा है। सो गाइस देखो आपको क्या करना, वो एज अ background हम इसको यूज करने वाले हैं। हम इसे बहुतों ने बहुत बार गाइस लीनियर ग्रेडियंट यूज किया, ठीक है, जो बहुत परफेक्टली दो कलर का कॉम्बिनेशन हमें दे रहा होता है। आप चाहे तो ऊपर नीचे आजू बाजू कहीं से भी लिख सकते हो, लेकिन आपको मालूम है कि हमारे पास एक और प्रॉपर्टी सेम लाइक ग्रेडियंट के अंदर ही, that is called your radial gradient. जी हाँ गाइस, आपको लिखना होगा इस तरीके से रेडियल, एंड स्पेलिंग एकदम परफेक्ट लिखना है, ठीक है। Spelling T, I think spelling हाँ सही है, चलो स्पेलिंग बेस्ट है ये। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टी है गाइस, मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे आ, ये जो है गाइस, यहाँ पे इसका लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। CSS radial gradient एकदम परफेक्टली यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। इसका क्या काम है बेसिकली गाइस, इसका काम है कि जो भी background होगा उसका पहले तो एक सेंटर इसको ढूंढेगा ये, ठीक है, इसका सेंटर का है, उस सेंटर से अपने आप को एज ए सर्कल के फॉर्म में गाइस ये आगे बढ़ाता जाएगा। बेसिकली कलर के कॉम्बिनेशन ही है ये, ठीक है, दो कलर को मिक्स करके जो कलर बनता है वो बनाते जाएगा ये। लेकिन radial gradient में हमारे लिए एक सेंटर होता है एंड उस सेंटर से ये कलर फैलता जाता है, एक वेव होता है ना, जैसे पानी में पत्थर फेंको सो कैसे एक उस जगह से गोल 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 निकलता जाता है, यहाँ पे भी सेम ये जो सेंटर गोल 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 ये निकलता जाएगा, स्प्रेड बेसिकली सर्कुलर फॉर्म में हो रहा होता है ये, ठीक है। लीनियर ग्रेडियंट में क्या था गाइस, सिंपल प्लेन हो रहा था। आपको मैं अगर बताऊं लीनियर ग्रेडियंट, सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो लीनियर ग्रेडियंट में क्या है, सिंपल जा रहा है, लेफ्ट से राइट जा रहा है, राइट से लेफ्ट आ रहा है, मतलब एक सीधा रास्ता जा रहा है। यहाँ पे गाइस क्या एक सेंटर ढूंढेगा और ये सर्कुलर मोशन में जाएगा, मतलब सर्कुलर फॉर्म बनाते हुए जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो शेप है, देन साइज है, देन किस पोजीशन पे चाहिए, अगेन एट विच पोजीशन, ठीक है। सो मैं आपको बताता हूँ, देखो मुझे सबसे पहले तो लीनियर ग्रेडियंट में मुझे सर्कल वाला शेप चाहिए। बेसिकली प्रॉपर्टी है, मोस्टली आपको सर्कल हम लिखते हैं, डेट्स वाई वो हमें सर्कल में मिलता है, ठीक है। इतना मेरा काम हो गया सर्कल। एंड देन उसके बाद गाइस यहाँ पे बताया, यहाँ पे देखो पहले तो शेप, आपको कौन सा शेप चाहिए, सर्कल या एक्लिप्स। मोस्टली सर्कल यूज करते हैं, इसलिए लोग बोलते भी यही कि सेंटर से वो सर्कुलर फॉर्म में जा रहा है। दूसरा है आपका eclipse. And then guys second आप देख सकते हो दैट इज योर साइज। जी हाँ गाइस, एक बार आपने शेप डिफाइन किया कि हाँ भाई मुझे सर्कल चाहिए, क्यों? क्योंकि हमें सर्कल ही चाहिए, <laughs> है कि नहीं। उसके बाद गाइस आपको साइज डिफाइन करना है एंड हेयर साइज का मतलब ये कि गाइस आपने जो भी शेप क्रिएट किया है उसके सेंटर पॉइंट को ध्यान में रखते हुए उसके नियरेस्ट कहाँ हमें क्लोज करना है उस या उससे कितने दूर में हमें शेप को एंड करना है, वो गाइस आपका ये साइज वाली जो प्रॉपर्टी वो बताता है, ठीक है। जैसे आप वैल्यू देख सकते हो क्लोजेस्ट मतलब एकदम करीब वाला, जैसे माई क्लोज फ्रेंड मतलब मेरा एकदम करीबी दोस्त, उसी तरीके से basically closest side farthest side मतलब ये कि आपके साइज इधर वो सर्कल हो या इक्लिप्स हो, उसके सेंटर पॉइंट को ध्यान में रखते हुए कहाँ हमें शेप को एंड करना है वो ये बताता है सिंपल, ठीक है। तो गाइस इसके कुछ वैल्यू दे रखा है एंड बाय डिफॉल्ट वो होता है आपका फारदेस्ट साइड। सो हमें कहाँ एंड करना है, मैं यहाँ पे चलता हूँ, हमें एंड करना है एकदम करीब करीब क्लोजेस्ट साइड की वैल्यू मैं लेने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैं चलता हूँ, इस तरीके से मैंने लिख दी क्लोजेस्ट साइड, ऑलराइट, ठीक है। मेरे को यहाँ पे कॉमा जाना है गाइस। अब यहाँ पे हमें वो प्रॉपर्टी देनी है कि ये देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एक कलर हमें सेट करना है कि हमारा ये जो सर्कल शेप बन रहा है इसका कलर क्या होगा भाई। मैंने लिख दिया फिलहाल के लिए अभी रेड, मैं लिख देता हूँ हंड्रेड परसेंट में दे रहा हूँ इसका कंप्लीट विड्थ एंड हाइट मैंने दी। एंड अगर इसका कुछ background रह जाता है तो उसका क्या कलर, उसको मैं देने वाला हूँ फिलहाल के लिए अभी ब्लैक, ठीक है। एंड एक वैल्यू है, अगर वो मैं ना लिखूँ तो ये ब्लर हो जाता है, ठीक है। अगर एज इट इज इसको मैं छोड़ता हूँ फिलहाल अभी के लिए, एंड यहाँ पे चल के अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ सो गाइस आपको कुछ दिखेगा ही नहीं। यही तो इसका ड्रॉबैक है, अभी कुछ दिखेगा नहीं आपको, ठीक है। लेकिन आप बिल्कुल टेंशन मत लो गाइस, इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिखा दूंगा, आई मीन प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप जरूर चेकआउट कीजिए मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। देखो इस तरीके से वो सर्कल बनते जा रहा होता है, ठीक है। बेसिकली क्योंकि हमने सर्कल लिखा था एंड then closest side पे वो एंड हो रहा है एंड उसके बाद वो कलर है यहाँ पे। लेकिन ये जैसे सेट होता है मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पे मैं एक जीरो वैल्यू लिखने वाला हूँ, बेसिकली जो ब्लर हो रहा है वो मैं ब्लर नहीं चाहता। कंट्रोल एस सेव कर देता हूँ, परफेक्ट, ठीक है। देखो यहाँ तक हुआ गाइस। अभी एक काम करता हूँ, मैं विड्थ देता हूँ इसको। देखो वो जो रेस्पॉन्सिव हो रहा है ना इसलिए हो रहा है क्योंकि मैं दे रहा हूँ इसको मिनिमम विड्थ, मतलब कम से कम 300 पिक्सल मुझे चाहिए ही चाहिए। एंड जैसे जैसे अगर डिवाइस की विड्थ बढ़ती जा रही है तो जितना उसको चाहिए आप दे दो, मैं ये बोल रहा हूँ। एंड then ठीक उसी तरीके से मीन, मिनिमम हाइट मुझे चाहिए, ठीक है। मिनिमम हाइट का इसमें देने वाला हूँ 450 पिक्सल, ठीक है। इतना मैं दे देता हूँ। अभी कंट्रोल एस सेव करता हूँ। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड अगर मैं आपको दिखाऊं, बूम गाइस, देखा, यही तो बेस्ट पार्ट है कि कंप्लीट मैंने क्या बताया आपको। देखो यहाँ पे रेड कलर, मतलब जो हमने सर्कल क्रिएट किया है एकदम नियरेस्ट में मैंने उसको एंड कर दिया है, ठीक है। एंड मैंने बोला कि हाँ भाई जो रेड कलर हमने बनाया हंड्रेड परसेंट जितना मैक्सिमम हो सकता है बनाओ। उसके बाद हैशटैग दिया मैंने क्या, एक colour black, basically background black colour. And then ये अगर मैं जीरो ना लिख दूं ना तो ये जो एकदम परफेक्ट सर्कल दिख रहा है गाइस, देखो ये हल्का सा ब्लर है, तो ये जीरो उसको एकदम मतलब एकदम परफेक्ट बना के रखेगा, बिल्कुल ब्लर नहीं करेगा। एंड ये जो दिखाई दे रहा है इसको आप मैं कर दूंगा व्हाइट, ठीक है। सो गाइस आपको कैसा लगा मुझे बताओ, ठीक है। अब मैं आपको बेस्ट पार्ट बताता हूँ, डेट इज सिर्फ इतना ही नहीं। Now guys we will use one more gradient, that is इसी के साथ, हाँ radial gradient को हमने खत्म नहीं किया, मैंने कॉमा दिया सिर्फ।
कॉमा दूंगा एंड मैं यहाँ पे चलूंगा कॉनिक। I know guys ये आपको डब्ल्यू थ्री स्कूल में भी शायद ना मिले, ये थोड़ा एडवांस है एंड मोस्टली ये बहुत यूज होता है, ठीक है। conic gradient लिखा मैंने, देखो गाइस ये तो मैंने लिखी थी, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहूंगा कुछ इस तरीके से लिख के। एंड आप खुद देख सकते हो कि इवन <laughs> मेरा ये जो मतलब आप कह सकते हो कि हमारा ये जो सबलाइम टेक्स्ट एडिटर है वो भी इसको पहचान नहीं पा रहा है। एल्स radial gradient को परफेक्टली उसने एक ही कलर दिया, लेकिन यहाँ पे देखो अलग कलर दे रहा है। लेकिन सिर्फ मैं इतना लिखता हूँ एंड यहाँ पे रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है गाइस, आपको कुछ पता नहीं चल रहा है। लेकिन दी मोमेंट ये जो रेड है ना, इसको मैं कर दूंगा ट्रांसपेरेंट पेरेंट, ठीक है। तो गाइस आज का वीडियो मैंने बताया था ये थोड़ा ट्रिकी होने वाला, लेकिन आपको बहुत मजा आने वाला साथ ही साथ। सो ट्रांसपेरेंट कलर दे दिया, मतलब अब हमारा radial gradient का कोई कलर नहीं है, लेकिन मुझे इसका कलर चाहिए। सो मैं रिफ्रेश करता हूँ, three two one and boom guys, कैसा लगा? I know guys आप में से बहुतों ने बहुत बार इसको देखा, जब भी आप कलर पिकर का यूज करते हो तो आपने इसको बहुत बार देखा होगा। सो गाइस यही है आपका conic gradient एंड आपको इस तरीके से ये पैलेट मिल रहा होता है। कलर पैलेट जब आप सिलेक्ट करते हो कहीं पे भी मोस्टली वेबसाइट पे, यही तो आपको देखने मिलता है। सो गाइस आज आपको दो चीज़ तो अभी तक जरूर सीखने मिला होगा, डैट इज की पहली बात तो ये currentbackground कलर आपने ना जाने कभी देखा था कि नहीं इस तरीके से बैकग्राउंड की वैल्यू, एंड देन वापस आज एक conic gradient जिससे आप बहुत ब्यूटीफुली इसको क्रिएट कर सकते हो। एंड यहाँ पे अब आपको पता चल गया होगा ट्रांसपेरेंट मैंने क्यों लिखा है, ठीक है। अब इसको अगर मैं जीरो ना लिख के अगर रिफ्रेश कर दूंगा तो गाइस अभी भी आप देख सकते हो कि हल्का यहाँ से आपको वो इफेक्ट एक्चुअल में दिख नहीं रहा, आई डोंट नो वाई क्यों नहीं दिख रहा है, बट वो हल्का सा ब्लर हो जाता है, ठीक है। लेकिन वो ब्लर वाला इफेक्ट मैं आपको जरूर दिखाऊंगा आगे, लेकिन आपको पता चल गया conic gradient का काम क्या है guys, same like a radial gradient, लेकिन ये क्या करता है कि एक बार आपका जहां पे खत्म हो गया ना वन पॉइंट, फिर वहां से वो दूसरे पॉइंट को स्टार्ट करता है सेंटर में ध्यान में रखते हुए। देखो यहाँ पे ये रेड है, रेड जहां खत्म हुआ फिर ये येलो स्टार्ट, कुछ वो इस तरीके से काम कर रहा है। यहाँ पे गाइस अगेन आप देख सकते हो, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, बोथ कोनिक एंड देन आपका ये रेडियल। एंड यहाँ पे गाइस लिखा भी where the colour stops of a radial gradient emerge from the centre of the circle, a conic gradient places them around the circle, मतलब सर्कल के अराउंड वो वर्क करता रहता है। डेट्स वाई हमें ये ब्यूटीफुल इफेक्ट दिखाई दे रहा है, ठीक है। इतना हमारा काम हो चुका है गाइस। किसी तरीके से इसको मुझे अब कुछ इस तरीके से बनाना तो कैसे होगा, देखो गाइस अब इन सबको मैं हटा देता हूँ सिंपली, ठीक है। इन सबको मैंने हटा दी, ठीक है। एंड आई रियली होप गाइस आप लोगों को मजा आ रहा होगा क्योंकि ये नया है, समझ रहे हो। अब देखो गाइस सबसे पहले तो आपको कहाँ से स्टार्ट करना है, आपको एंगल देना पड़ेगा यहाँ पे। सो फ्रॉम 180 डिग्री बाय डिफॉल्ट जो रहेगा उसको रहने दीजिए, लेकिन हम 180 डिग्री से देखेंगे इसको। एंड मैंने 180 डिग्री इसलिए लिखा गाइस क्योंकि अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे इसमें तो ये देखो 180 मतलब फ्रॉम स्टार्ट, लेकिन यहाँ से हम बहुत क्लियरली बोल सकते हैं कि ये जो पॉइंट है मेरा यहाँ से स्टार्ट हो रहा है इस तरीके से यहाँ तक जा रहा है, फिर यहाँ तक जा रहा है, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ। अभी ये आपको पता चल जाएगा। सो मैंने बोला from 180 degree and then guys अब मुझे कलर की नीड है। सो उसके लिए गाइस मैं यहाँ पे देखो कलर पैलेट है, तो इसको मैंने की कॉपी, तो इसको मैं करता हूँ सिलेक्ट एंड मैं लिख देता हूँ यहाँ पे जीरो परसेंट, ठीक है। जीरो परसेंट लिखने की जरूरत नहीं, खाली जीरो। अगेन कलर को मैंने की सिलेक्ट गाइस, यहाँ पे ये किस तरीके से वर्क कर रहा है वो ध्यान देना बहुत जरूरी है। मतलब कि आपको फ्रॉम जीरो टू हंड्रेड तक इसको लेके जाना है, जीरो से लेके इसको हंड्रेड तक आपको लेके आना है, ठीक है। लेट्स से गाइस ये जो महाराष्ट्र है वो थर्टी फाइव परसेंट केस है, मतलब आउट ऑफ हंड्रेड थर्टी फाइव परसेंट केस सिर्फ महाराष्ट्र में, हम ये एज्यूम कर रहे हैं, तो आपको लिखना होगा थर्टी फाइव परसेंट इस तरीके से, ठीक है। आप अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग जो भी आप लिख सकते हो। इतना मेरा काम हुआ। अब भी मैं वापस यहाँ चलता हूँ, मैं इस कलर को सिलेक्ट कर रहा हूँ, यहाँ पे जाता हूँ वापस जीरो एंड गाइस आपको पता चल जाएगा मैं ये जीरो क्यों लिख रहा हूँ, ठीक है, आपको बहुत क्लियरली पता चल जाएगा। लेकिन अब सेकंड देखो, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे वर्क किस तरीके से हो रहा है, ये परसेंटेज जीरो से लेके थर्टी फाइव परसेंट तक मैंने किसको दिया गाइस, महाराष्ट्र को, बेसिकली रेड कलर को, ठीक है, थर्टी फाइव। उसके बाद मैं चाहूंगा कि गाइस ये जो तमिलनाडु का जो केस है ना उसको मैं ट्वेंटी फाइव परसेंट देना चाहूंगा, महाराष्ट्र को थर्टी फाइव, तमिलनाडु को मैं देना चाहूंगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, ठीक है। तो आप में से बहुत लोग क्या सोच रहे हो, अब मैं यहाँ पे लिख दूंगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है गाइस। मैंने बोला आपको जीरो से लेके हंड्रेड तक जाना है, सो थर्टी फाइव में अगर मैं ट्वेंटी फाइव प्लस कर देता हूँ तो ये होता है आपका सिक्सटी परसेंट, मतलब आउट ऑफ हंड्रेड, समझ रहे हो, सिर्फ महाराष्ट्र एंड तमिलनाडु ने सिक्सटी परसेंट तक ले चुका है जगह, हम ऐसा एज्यूम कर रहे हैं, समझ रहे हो। महाराष्ट्र को थर्टी फाइव परसेंट, तमिलनाडु को मैंने दिया ट्वेंटी फाइव, सो दोनों का टोटल हो गया आपका सिक्सटी। देन अगेन मैं यहाँ पे चलता हूँ, अब ये वाला कलर सेलेक्ट करता हूँ, वो होगा गाइस आपका इसके लिए आंध्र प्रदेश के लिए, ठीक है। सो यहाँ पे मैं चलता हूँ, अगेन आपको जीरो देना है। अगेन यहाँ पे मैं चलता हूँ, लेट्स एज्यूम गाइस अब मुझे इसको सिर्फ फिफ्टीन परसेंट देना है, मतलब टोटल फिफ्टीन परसेंट जो भी इसका पॉपुलेशन है, ठीक है। तो इस तरीके से मैं फिफ्टीन परसेंट लिख नहीं सकता, मुझे सिक्सटी में फिफ्टीन प्लस करना पड़ेगा, दैट इज योर सेवेंटी फाइव। बेसिकली आपको आपका पाई का जो टेबल है गाइस उसको परफेक्टली हंड्रेड तक आपको लेके जाना है, ठीक है। तो ये मेरा सेवेंटी फाइव हो गया। मैं वापस कॉमा देता हूँ, यहाँ पे चलता हूँ, अब वापस इस पैलेट पे चलता हूँ, इसको मैंने की सिलेक्ट, यहाँ पे चलता हूँ वापस जीरो, यहाँ पे मैं चलता हूँ, देखो अब सेवेंटी फाइव के बाद गाइस मुझे इसको कितना देना, मैं चाहूंगा इसको मैं देता हूँ लेट्स गो विथ फोर्टीन परसेंट, ठीक है। तो फोर्टीन परसेंट अब एज इट इज तो मैं लिख नहीं सकता, एट्टी नाइन ऑल राइट परफेक्ट, ठीक है, हम एट्टी नाइन दे सकते हैं इसको, ठीक है। लेट्स गो विथ एट्टी नाइन परसेंट, कॉमा करता हूँ। अब यहाँ पे मैं एक सेकंड, यहाँ पे मैं चलता हूँ, कौन सा कलर, ये वाला कलर पे चलते हैं, ये पेस्ट की मैंने जीरो परसेंट, यहाँ पे चलता हूँ, देखो गाइस अब एट्टी नाइन है, इसको मैंने दिया चौदह, तो टोटल हंड्रेड तक ही जाना था। लेट्स गो विथ इलेवन परसेंट, लेकिन मैं ग्यारह लिख नहीं सकता, तो मेरा टोटल ये हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो आपको जीरो से हंड्रेड तक आना है बस, ठीक है। इतना आपका काम था गाइस, हमारा काम हो चुका है। अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ कोड पे एंड ऑल राइट, यहाँ पे देखिए Three two one and boom guys, कैसा लगा, कितनी इजीली हमने क्रिएट कर लिया। एंड ये जो 180% लिखा है नॉट परसेंट डिग्री, तो यहाँ से देखो जीरो से स्टार्ट हुआ है कि नहीं, जीरो से 35 महाराष्ट्र, देन 35 से 60% आपका कौन गया, तमिलनाडु गया, 60 से गाइस आपका 75% तक आपका आंध्रा गया, एंड देन 75 से लेके 89 तक गाइस आपका कर्नाटका, एंड देन 89 से वापस ये जहां से हमने स्टार्ट किया था हमारा जीरो पॉइंट वापस घूम के वहीं पे आ गया, क्योंकि हम सर्कल यूज कर रहे हैं एज अ शेप, एंड 100 तक वो आपका दिल्ली बन गया, ठीक है। अब अगर यहाँ पे मैं ये जीरो हटा देता हूँ, रिफ्रेश करता हूँ, सो गाइस अगेन ये दिख नहीं रहा, आई डोंट नो ये ऐसा क्यों हो रहा है। यहाँ पे अगर मैं चलता हूँ एंड इसको अगर मैं जीरो कर देता हूँ, यहाँ पे अगर रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो ब्लर हो जा रहा है, लेकिन हमारे केस में ब्लर नहीं हो रहा है। चलो कोई नहीं, ये तो अच्छी बात है, है कि नहीं। अगर हम जीरो ना भी लिखे तो भी फिर भी सेक ऑफ सिक्योरिटी है ना, तो एक एश्योरिटी रहेगा। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया zero. So guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही एंड आई रियली होप आपको बहुत पसंद आएगा, जहां आज हमने एक कॉम्प्लेक्स पार्ट को समझा एंड हमने एक और नया प्रॉपर्टी देखा, that is your currentbackground colour, जो भी था ये करंट कलर, ठीक है। सो गाइस मैं बताना चाहूंगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस बनाते रहता हूं एंड वंस अगेन अगर मैं यहाँ पे आपको लेके चलता हूं आप देख सकते हो guys it is perfectly responsive, ठीक है। सो गाइस मैं बताना चाहूंगा मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस क्रिएट करता रहता हूँ। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज गाइस सब्सक्राइब कर लीजिएगा। राइट साइड में एक रेड कलर का बेल आइकन एक घंटी दिखाई देगा, हिट कीजिए, क्लिक कीजिए ताकि आप डेली ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। एंड कुछ भी डाउट हो तो बेफिक्र होकर नीचे कमेंट कीजिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। So till then guys thank you so much, take care.
一江水弯弯。